हेलो एवरीवन, इस वीडियो में बात करेंगे pin diagram of Arduino Nano. तो Arduino Nano microcontroller हम जो है आगे चल के यूज करने वाले हैं। तो सबसे पहले इसके pin diagram आप देख लो, जिसके थ्रू आपको एक बेसिक आइडिया लग जाएगा कि किस pin से हम जो है कौन सा सेंसर, कौन सा मोटर, कौन सा एलईडी लाइट हम कनेक्ट करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं, यहाँ पर देखो, यहाँ पर मल्टीपल हमारे pin diagram दिए गए हैं और pin diagram के साथ साथ अलग भी अलग अलग कंपोनेंट जो बीच में दिए गए हैं उसके बारे में आपको एक्सप्लेन करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर देख लो, ये आपका जो है ये है mini USB port. Mini USB port का जनरली जो काम आएगा, आप जब प्रोग्राम लिखोगे तो प्रोग्राम के थ्रू आपको अपलोड करना होगा प्रोग्राम को इस microcontroller में। तो इस microcontroller अपलोड करने के लिए आप एक डेटा केबल का यूज करोगे, उस डेटा केबल के थ्रू आप इस पोर्ट में कनेक्ट करोगे और वो डेटा केबल का सेकंड जो नेक्स्ट पार्ट सॉरी नेक्स्ट आपका हेड होगा उसको आप या तो अपने मोबाइल में कनेक्ट करोगे या फिर अपने आपके कंप्यूटर में कनेक्ट करोगे। तो मोबाइल के थ्रू भी आप प्रोग्राम इसमें अपलोड कर सकते हो, तो मोबाइल के थ्रू भी प्रोग्रामिंग आप इसमें कर सकते हो, ठीक है। इसमें अप, इसमें अपलोड करने के बाद आपका आपका प्रोग्राम जो है वो रन होने लगता है जब तक इसको पावर सप्लाई दी जाती है तभी, ठीक है। तो पावर सप्लाई देने के लिए भी आप मिनी जो है यूएसबी पोर्ट का यूज कर सकते हो, एक और बात, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट बात, आप नेक्स्ट आपको कुछ pin देख रहे होंगे, ठीक है, D zero, D one, D two, D three इस तरह से करके आपका डी थर्टीन तक। तो यहाँ पर ये सारे pin आपको यहाँ पर दिख रहे हैं, ये वाला सारे pin डी थर्टीन तक। तो ये सारे pin का यूज आपको इनपुट और आउटपुट अलग अलग कंपोनेंट यूज करने के लिए यूज करोगे। जैसे इनपुट आउटपुट अलग कंपोनेंट का मतलब क्या है, सपोर्टेड आपको इनपुट मतलब सेंसर, सेंसर मतलब जैसे अल्ट्रासोनिक सेंसर हो गया आपका, ह्यूमिडिटी सेंसर हो गया, टेम्परेचर सेंसर हो गया, लाइट सेंसर हो गया, एलडीआर सेंसर हो, मल्टीपल सेंसर आएंगे, वो आगे चल के हम देखेंगे। तो इसको हम कनेक्ट करेंगे इन्हीं सारे pin से। अब इन pin में देखो एक कुछ खास बात, जिसके कुछ के pin के ऊपर यहाँ पर देखो पी पी डब्ल्यू एम लिखा हुआ। डब्ल्यू एम का फुल फॉर्म होता है पल्स विद मॉड्यूलेशन, ठीक है। तो इसका काम क्या होता है, जैसे सपोर्टेड मैं चाहता हूँ एलईडी लाइट ऑन हो और ऑफ हो, तो ऑन ऑफ में क्या जो ठीक है कोई दिक्कत नहीं, हमारे पास जो है कोई सिंपल सा ऑन ऑफ कर सकते हो, तो ये डी जीरो डी वन इस सबसे काम कर सकते हैं। लेकिन मैं चाहता हूँ कि जो लाइट ऑन हो वो केवल हल्का सा ऑन हो, या बोल सकते फिफ्टी परसेंट ऑन हो या थर्टी परसेंट ऑन हो या फिफ्टी परसेंट, तो ब्राइटनेस फुल ना हो जाए, ठीक है। तो ऐसे सिनारियो के लिए हमको जो यूज करना पड़ता है पी डब्ल्यू एम pin का यूज करना पड़ता है। तो डी अलेवन हमारा, D ten, D nine, D six, D five और डी थ्री हमारे क्या होते हैं, वो पी डब्ल्यू एम pin होते हैं। तो इसको यूज करके हम जो है आपकी एनालॉग सिग्नल प्रोवाइड कर सकते हैं। तो दो टाइप के सिग्नल इसमें हम, एनालॉग सिग्नल का मतलब होता है जहाँ पर वैल्यू जीरो से लेकर के एक हज़ार तेईस तक जाती है। और जो हमारा डी जीरो, डी वन या D two, D four, D seven, D eight, इनकी जो, इनका जो आपके आउटपुट वैल्यू या इनपुट वैल्यू होगी वो जीरो एंड वन के केस में होगी बस, ठीक है। तो अगर आपको वेरिएशन चाहिए, जैसे मैं चाहता हूँ कि सपोर्टेड की डिस्टेंस पता करना है, तो डिस्टेंस में भाई जीरो वन से काम नहीं चलने वाला है, ठीक है। तो वहाँ पर हमको वेरिएशन चाहिए, हमको कि एनालॉग सिग्नल आएगा वहाँ पर, हमको सपोर्टेड पता करना है कि जैसे कि किसी ने अल्कोहल कितना पिया हुआ है। जैसे आपने देखा होगा कि पुलिस वाले क्या करते हैं, एक डिवाइस मुंह में लगाते हैं, उसमें फूंक मारते हैं लोग, तो अल्कोहल पता चल जाता है कि कितना अल्कोहल इन्होंने जो है वो पी रखी है, ठीक है। तो ऐसे में क्या होता है कि अगर आपने कम अल्कोहल पी है तो पुलिस आपको छोड़ देती है। अगर अगर मान लो चार पांच बैग आपने अच्छे से लगाया हुआ है तो, तो आपको पुलिस जो है अच्छे से लगा देगी, ठीक है। तो ऐसे में क्या होता है, यहाँ पर जीरो वन से काम तो चलेगा नहीं, तो यहाँ पर क्या होता है कि आपको पी डब्ल्यू एम पिन का यूज करके ही आपको जो है डेटा इनपुट लेना पड़ता है, क्योंकि यहाँ पर आपका जो है वो जो एनालॉग सिग्नल आ रहे हैं, ना कि डिजिटल सिग्नल आ रहे हैं। क्लियर है? I think I think clear होगा इतना। देन देखो कुछ यहाँ पर तो जी एन डी करके ले, जी एन डी यहाँ लिखा हुआ है, जी एन डी यहाँ लिखा हुआ है, दो pin G N D. G N D का मतलब होता है ग्राउंड। जैसे हमारा अगर हम जो अगर हम फैन चलाते हैं तो उसमें एक पॉजिटिव पॉजिटिव का वायर होता है, एक निगेटिव का वायर होता है, ठीक है। तो जीएनडी आपको वही निगेटिव है, मतलब आपको ग्राउंड सिग्नल देना है तो आपको वहाँ पर निगेटिव, जो आपको निगेटिव देना है तो आपको जीएनडी यूज करना पड़ेगा। देन देखो वी इन, वी इन का काम क्या होता है, वी इन का काम होता है कि हम इसमें वोल्टेज इनपुट देते हैं। तो वी इन और यहाँ पे कुछ फाइव वोल्ट थ्री वोल्ट करके भी दिए होते हैं, इसके थ्रू भी आपको अलग अलग सर्किट में वोल्टेज प्रोवाइड कर सकते हो। लेकिन वी इन जनरली काम क्या करता है कि जब हमको अपने सर्किट में जो है पिन के थ्रू जो है वो वोल्टेज इनपुट देना पड़ता है, तो यहाँ पर हम वी इन का यूज कर सकते हैं। वी इन वी इन के थ्रू आप सात से लेकर दस वोल्ट तक का जो है आप इनपुट दे सकते हो, ठीक है। याद रखो डीसी होना चाहिए, एसी नहीं जाके एसी का तार खोल दिया और उड़ गया, ठीक है। तो ये microcontroller जो है वो डीसी पे चलता है। डीसी मतलब आप बैटरी यूज करोगे, बैटरी के थ्रू कनेक्ट करोगे, और बैटरी ऐसा नहीं जाके ट्रक की बैटरी यूज कर दोगे, ऐसा भी मत करना आप। अब बैटरी मतलब जो सेल आएगा वो सेल कौन से सेल आएंगे वो आगे चीज़ें हम देखेंगे, ठीक है। तो मिनिमम इसको 3.3 वोल्टेज चाहिए इसको रन होने के लिए मिनिमम, ठीक है। ऐसा नहीं डेढ़ वोल्ट चला के देख रहे हो बस सर्किट रन नहीं हो रहा है, मतलब जो आपका जो सेल आता है जो आपकी घड़ी में लगता है, ठीक है, वो उससे रन नहीं होगा। तो उसके लिए आपको कम से कम 3.3 वोल्टेज वाला जो है आपका वही आप सेल लगाना पड़ेगा, उसी से ये रन होगा। तो वी इन में अगर मान लो आप हाई वोल्टेज प्रोवाइड करते हो, मान लो सेवन वोल्ट, टेन, नाइन वोल्ट, एट वोल्ट, तो इस प्रोवाइड, तो वी इन में ही कनेक्शन आप दोगे। क्लियर। नेक्स्ट, तो यहाँ R S T R S T आता है रीसेट। रीसेट का काम करेंगे, हमको प्रोग्राम को रीसेट करने के लिए काम किया जाता है, मतलब चाहते हैं पूरा प्रोग्राम को रीसेट हो जाए। रीसेट का मतलब फिर से स्टार्ट हो जाए। जब आप प्रोग्राम मतलब आप जब वोल्टेज देते हो तो ऑटोमेटिक प्रोग्राम बार बार मतलब वो रन होना चालू होता है। मैं चाहता हूँ प्रोग्राम रीसेट हो फिर से स्टार्ट से चालू हो, तो वहाँ पर रीसेट का काम किया जाएगा। देन आपको यहाँ पर कुछ और pin दे रहे होंगे ए जीरो से लेकर ए सेवन। ये एनालॉग आपकी pin होती है। एनालॉग pin का मतलब होता है ये सेपरेट एक कुछ pin दे रखी है जहाँ पर आपको एनालॉग सिग्नल वाले जो इनपुट डिवाइस होती हैं उसको कनेक्ट कर सकते हो इसको। जैसे मैं बात करता हूँ कि वही आपका मान लो सपोर्ट है मोशन सेंसर है, मैं चाहता हूँ कि कोई सर्टेन मोशन होने पे चीज़ें जो है वो लाइट ऑन हो जाए, अलार्म बज जाए, इस तरह से होता है, ठीक है। मैं चाहता हूँ कोई भी धुआं, सिगरेट पी रहा है ऊपर धुआं गया उस ऑन हो जाए, तो कुछ सेंसर होते हैं जो एनालॉग pin पे हमारा कनेक्ट करने की जो जरूरत पड़ती है, तो वो आगे देखेंगे, ठीक है। देन अगर जब फाइव वोल्ट और थ्री वोल्ट की बात करता हूँ, फाइव वोल्ट और थ्री पॉइंट ये थ्री वी थ्री का मतलब होता है थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट। तो इसका जनरली क्या होता है, जैसे बहुत सारे बहुत सारे आपके जैसे मान लो आपको अगर लेजर सेंसर लगाना है, ले, एक लेजर आपका मॉड्यूल आता है, लेजर मॉड्यूल लगाना है, उसको उसकी रिक्वायरमेंट होती है कि वो फाइव वोल्ट ही प्रोवाइड करनी है, तो यहाँ पर आप जो है फाइव वोल्ट सिग्नल प्रोवाइड कर सकते हो उसके थ्रू। देन थ्री पॉइंट थ्री प्रोवाइड करनी है तो यहाँ पर आप थ्री पॉइंट थ्री pin के थ्रू कनेक्ट करके आप वोल्टेज प्रोवाइड, जैसे मान लो suppose LED light on off करनी है आपको, ठीक है, तो एलईडी लाइट का दो दो पॉइंट होगा, एक पॉइंट होगा जो जीएनडी मतलब ग्राउंड में कनेक्ट होगा, एक पॉइंट होगा जो थ्री थ्री पॉइंट थ्री या आपके फाइव वोल्ट में कनेक्ट कर सकते हो। एलईडी में याद रखो अगर आप फाइव के ऊपर जाते हो, सेवन नाइन जाते हो, तो उस समय एलईडी ब्लास्ट कर जाएगी, मतलब खराब हो जाएगी, दग जाएगी, मतलब फ्यूज हो जाएगी समझ लो, ठीक है। तो वो चीज़ें समझो। तो इसी कारण हमारा जो है फाइव वोल्ट के ऊपर नहीं जाओ। फाइव वोल्ट के ऊपर जब जाते हैं तो वहाँ पर हम यूज करते हैं रजिस्टर। रजिस्टर क्या होते हैं अभी आगे के वीडियो में देख लेंगे रजिस्टर क्या होते हैं। तो अगर आप एलईडी को सेफ और सिक्योर यूज करना चाहते हो तो रजिस्टर का यूज किया जाता है, ठीक है। देन यहाँ पर एक होता है आपका आर ई एफ, ठीक है, ए आर ई एफ जनरली इसका pin का फुल फॉर्म होता है ए आर ई एफ। इसका जनरली काम क्या होता है कि अगर हमको जो है जैसे यहाँ पर थ्री पॉइंट थ्री हुआ फाइव वोल्ट हुआ, लेकिन अगर हमको टू वोल्ट प्रोवाइड करना है, टू पॉइंट फाइव प्रोवाइड करना है, थ्री पॉइंट सेवन प्रोवाइड करना है, फोर वोल्ट प्रोवाइड करना है, तो स्पेसिफिक कोई स्पेसिफिक वोल्ट प्रोवाइड करने के लिए हम इस pin का यूज करते हैं। इसके थ्रू हम जो है किसी भी एक्सटर्नल डिवाइस में एक स्पेसिफिक जो है वोल्ट जो है मतलब, मतलब वोल्टेज जो है प्रोवाइड कर सकते हैं, ठीक है। आई थिंक आपको समझ में आया होगा। देन यहाँ पर कुछ आपके देखो यहाँ पर जो है ये कुछ एलईडी pins हैं। एलईडी pins आपका जो है एक आर आर एक्स ऐसा टी, टी एक्स है, एक आर एक्स है। तो यहाँ पर देखो डी जीरो आपका जो होता है वो टी एक्स pin होता है और डी वन जो होता है वो आर एक्स pin होता है। इसका मतलब क्या होता है तो यहाँ पर लिखा हुआ अभी टी एक्स और आर एक्स ये लिखा हुआ। इसका मतलब क्या होता है कि जब भी हमको डेटा ट्रांसमिट करना होता है अदर जो है डिवाइस में, अदर कंपोनेंट में, तो वहां पर यूज करते हैं टी एक्स मतलब ट्रांसमिट डेटा, ठीक है।
जब डेटा रिसीव करना हो, सब लोग वाईफाई के थ्रू डेटा रिसीव करो या ब्लूटूथ के थ्रू डेटा रिसीव कर रहे हो, तो वहाँ पर जो होगा वो आर एक्स यूज होगा, उसका मतलब रिसीव डेटा, ठीक है, क्लियर I think. Next अब चलते हैं कि यहाँ पर तो एक बटन यहाँ पर मिल रहा होगा, उसको बोलते हैं रीसेट बटन। रीसेट बटन का काम क्या होगा, जब रीसेट बटन को प्रेस करोगे तो प्रोग्राम फिर से स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो प्रेस करते प्रोग्राम फिर से स्टार्ट करने के लिए रीसेट बटन का यूज होता है। देन यहाँ पर देखोगे, यहाँ पर आपका एक आपका प्रोसेसर लगा हुआ है, इस, इसी प्रोसेसर का सारा कमाल है, ये प्रोसेसर सब कुछ काम करता है, सारे चीज़ों को रन करता है, सारे यहाँ से डेटा इनपुट लेता है, आउटपुट देता है, सारे चीज़ काम नहीं करते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर आपका होता है आई सी पी एस पिन्स, ठीक है, इसका फुल फॉर्म होता है इन सर्किट सीरियल प्रोग्रामिंग, ठीक है। तो इसका जनरली काम क्या होगा, मैं चाहता हूँ अपने चिप में डेटा अपलोड करने के लिए मुझे किसी भी सर्किट को डिस्कनेक्ट ना करना पड़े, तो मैं इस चीज़ का, इस पिन का यूज करके जो है वो हम जो है इसमें प्रोग्राम को अपलोड करा सकते हैं, ठीक है। तो आई थिंक बेसिक आपको चीज़ें इसमें समझ में आ गई होंगी, किस पिन को कहाँ कैसे यूज करेंगे। आगे जब अलग अलग सेंसर आप यूज करोगे चीज़ें समझ में आ जाएंगी, अभी ज़्यादा पैनिक होने की जरूरत नहीं है, तो चिल मारो, थोड़ा मजे करो, ठीक है। तो आगे चल के देखोगे किस तरह से अलग अलग सेंसर को कनेक्ट में कनेक्ट किया। तो सबसे पहले स्टार्ट करेंगे बेसिक से। इसमें एक बिल्ट इन एलईडी लाइट होती है, ठीक है, जो जो हमारा डायरेक्टली डी थर्टीन से कनेक्ट होता है। तो डी थर्टीन से कनेक्ट करके कैसे इसके बिल्ट इन एलईडी लाइट को ऑन ऑफ करेंगे कुछ सर्टेन सर्टेन जो है आपका सेकंड में, एक सेकंड, दो सेकंड, तीन सेकंड, चार सेकंड, पाँच सेकंड, ठीक है। तो उसको हम आगे देखेंगे, आगे के वीडियो में देखेंगे। तो अभी के वीडियो में इतना रखते हैं, ज़्यादा दिमाग में मतलब गड़बड़ हो जाएगा, इसी कारण मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।